नमस्कार बच्चों, आज हम हिंदी में एक कहानी पढ़ने वाले हैं। कहानी का नाम है दो मित्र और भालू। सोहन और श्याम बहुत ही घनिष्ठ मित्र थे। एक बार उन्हें किसी कार्य से दूसरे गांव जाना था। वह सुबह सुबह ही अपने घर से निकल पड़े। दूसरे गांव के रास्ते में एक जंगल पड़ता था। जब वह दोनों जंगल से गुजर रहे थे, तभी उनको सामने से एक भालू आता हुआ दिखाई दिया। श्याम और सोहन दोनों ही बहुत बुरी तरह से डर गए। उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए। सोहन पेड़ पर चढ़ना जानता था, इसीलिए वह भागकर एक ऊंचे से वृक्ष पर तेजी से चढ़ गया। शाम को पेड़ पर चढ़ना नहीं आता था। श्याम ने अपना दिमाग लगाया और उसने भा, भागने के बजाय वही सांस रोक कर लेटना ठीक समझा। भालू श्याम के पास आया, कुछ देर तक उसे सूंघता रहा और वहाँ से चुपचाप चला गया। भालू के जाने के बाद श्याम चुपचाप खड़ा हुआ। तभी सोहन ने उसे आवाज़ दी और कहा, रुको, मैं भी आ रहा हूँ। तब श्याम ने बहुत ही शांति से सोहन को बोला, मित्र, ऐसे दोस्त का क्या फ़ायदा जो मुसीबत के समय मित्र का साथ ही ना दे। सीख, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि मुसीबत के समय मित्र का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। धन्यवाद।